गुड इवनिंग दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि कैसे हम जो कि transistor होता है इसके emitter base and collector कैसे हम पता लगा सकते हैं सिर्फ इसका Resistance को इस्तेमाल करके, ठीक है। अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है या फिर इंटरनेट पर इसका वैल्यू अगर नहीं मिलता है, ठीक है, तो हम कैसे पता लगा सकते हैं। या फिर अगर आपके पास multimeter है और multimeter का ये वाला सेक्शन अवेलेबल नहीं है या फिर ये वाला सेक्शन जो कि वो ख़राब हो चुका है, तो कैसे हम इसका Resistance को इस्तेमाल करके हम पता लगा सकते हैं कि कौन सा emitter है, कौन सा बेस है, कौन सा collector है। तो हमारे पास transistor पर तीन टर्मिनल मिलता है, emitter, base and collector का, ठीक है। अगर हम इसको इस तरह से रखते हैं तो यहाँ पर यह है इसका emitter, यह इसका बेस, यह इसका collector, लेकिन हर एक transistor का सेम नहीं होता है, कुछ अलग-अलग होता है। जानने के लिए इस वीडियो के साथ आखिर तक बने रहिएगा। तो देखिए, आपको यहाँ पर लेना है एक multimeter और अपने multimeter को सेट करना होगा अपने Resistance पर, ठीक है। तो आपको सेट करना होगा यहाँ पर 2000 ओम्स पर या फिर 2 किलो ओम्स या फिर 20 किलो ओम्स पर यहाँ पर आपको सेट करना होगा। तो इसका जो Resistance आएगा वो आपको मैक्सिमम 1 किलो ओम्स के अंदर Resistance इसके अंदर आपको मिलता है, ठीक है। यहाँ पर आपको दो टर्मिनल मिलता है, एक होता है पॉजिटिव का और एक होता है नेगेटिव का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लग रहा हूँ बी सी फाइव फोर सेवन, यानी कि आपका एक npn transistor है, ठीक है। तो अगर आपको पता नहीं है कि npn है या फिर pnp है तो उसको भी हम यहाँ पर पता लगा सकते हैं। मैं पहले इसको यहाँ पर लगा लेता हूँ, ठीक है, और अभी मैं इसको यहाँ पर लगाता हूँ तो मुझे यहाँ पर कोई भी रीडिंग शो नहीं कर रहा है। करते हैं इसको यहाँ से निकल करके मैं यहाँ पर लगा लेता हूँ तो यहाँ पर भी कोई रीडिंग नहीं आ रहा है। तो उसी तरह मैं इसको उल्टा कनेक्शन करूँगा तो यहाँ पर मैं लगाता हूँ एन को और अभी मैं लगता हूँ लगाता हूँ यहाँ पर पी को, ठीक है। तो यहाँ पर आ रहा है, तो इसका मतलब इन दोनों के अंदर कोई भी कनेक्शन होगा, ठीक है। दोस्तों हमेशा एक बात याद रखिएगा, अगर वो emitter एंड collector का टर्मिनल होगा, जैसे यहाँ पर ये emitter है और ये collector है, तो इन दोनों के अंदर आपको कोई भी रीडिंग नहीं दिखाएगा, वो चाहे कोई भी transistor हो, ठीक है। Emitter एंड collector के अंदर आपको कोई भी रीडिंग यहाँ पर नहीं दिखाएगा, क्योंकि ये जो emitter एंड collector होता है ये हमेशा के लिए ये रिवर्स कंडीशन में होता है, ठीक है। तो अगर मैं इसको उल्टा कनेक्शन करूँ तब भी यहाँ पर आपको कोई रीडिंग नहीं दिखाएगा, ठीक है। तो अभी देखिए हम यहाँ पर टेस्ट कर रहे थे तो ये था आपका नेगेटिव और ये था आपका पॉजिटिव। तो हमें पता है emitter एंड collector के अंदर हमें कोई भी रीडिंग नहीं दिखाएगा, तो इन दोनों के अंदर कुछ रीडिंग आ रहा है, इसका मतलब इन दोनों में से कोई एक बेस होगा और कोई एक यहाँ पर emitter या फिर collector होगा। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पर लगाता हूँ तो यहाँ पर कोई भी कनेक्शन नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर कोई भी Resistance शो नहीं कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर रीडिंग शो कर रहा है, ठीक है, इन दोनों के अंदर रीडिंग जो है शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पर रीडिंग जो है शो नहीं कर रहा है। तो अभी अगर मैं इसको निकाल करके यहाँ पर लगाता हूँ तो यहाँ पर जो रीडिंग शो कर रहा है, ठीक है, यानी कि ये जो मेन टर्मिनल है इसको हम कॉमन ले लेते हैं और यहाँ से यहाँ तक हमें रीडिंग शो करता है और यहाँ से यहाँ तक हमें रीडिंग शो करता है। इसका मतलब ये जो बीच वाला ये आपका बेस वाला टर्मिनल है, ठीक है। तो यहाँ पर हमें बेस जो है वो निकल चुका है।
ओके, तो बेस पर हमने लगा रखा है पी, तो पी लगाने पर यहाँ पर आपको वैल्यू शो कर रहा है। और तो अगर हम यहाँ पर बेस पर एन को लगाते हैं और यहाँ पर अगर हम पी को लगाते हैं और यहाँ पर अगर हम पी को लगाते हैं तो यहाँ पर कोई भी वैल्यू शो नहीं कर रहा है। इसका मतलब जो transistor है अगर बेस पर पॉजिटिव रहने पर आपका वैल्यू आ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब ये आपका npn है। अगर बेस पर नेगेटिव रखने पर वैल्यू आ रहा है तो इसका मतलब ये आपका पीएनपी है। तो ये तो पता चल चुका है कि ये आपका एक npn transistor है। तो यहाँ से हमें मिल रहा था वैल्यू, तो ये आपका है बेस वाला टर्मिनल है। तो अभी हम इसको इस साइड लगाते हैं तो यहाँ पर रेजिस्टेंस अभी आ रहा है seven hundred fifty seven ohm। हम इसके टर्मिनल को चेंज करते हैं, इसको इस साइड लगाते हैं तो यहाँ पर अभी आ रहा है seven hundred sixty two ohm, ठीक है। तो यहाँ पर आ रहा था, तो यहाँ पर अभी आ रहा है seven hundred sixty two ohm, तो यहाँ पर आपका आ रहा था सेवन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स, ठीक है, और यहाँ पर अभी आ रहा है सेवन हंड्रेड सिक्सटी टू, यानी कि यहाँ पर सिक्स ओम का डिफरेंस जो है वो आ रहा है, ठीक है। दोस्तों एक बात हमेशा याद रखिएगा, बेस टू एमीटर जो रेजिस्टेंस होता है वो हमेशा हाई होता है, क्योंकि एमीटर वाला जो सेक्शन होता है वो यहाँ पर हाईली डोप्ड होता है, तो इसीलिए एमीटर टू बेस जो कि रेजिस्टेंस होता है वो हमेशा हाई रहता है, ठीक है। और बेस टू कलेक्टर जो रेजिस्टेंस होता है वो हमेशा कम होता है एमीटर के मुकाबले। तो यहाँ पर देखिए इन दोनों के बीच आपको ज़्यादा रेजिस्टेंस मिल रहा है सिक्सटी टू और यहाँ पर आपको मिल रहा है फिफ्टी सिक्स, यानी कि इस वाले सेक्शन में आपको मिल रहा है ज़्यादा रेजिस्टेंस, यहाँ पर आपको मिल रहा है कम रेजिस्टेंस। इसका मतलब ये आपका एमिटर, यह आपका कलेक्टर और बीच वाला आपका तो बेस निकल चुका है। ओके, तो इसी तरह से आप एक transistor का emitter बेस एंड कलेक्टर आप फाइंड आउट कर सकते हो। तो उसी तरह अगर हम बात करें यहाँ पर एक pnp transistor की, ठीक है, तो यहाँ पर भी आप उसी तरह इसको फाइंड आउट कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पर इसको लगाता हूँ एन को और यहाँ पर अगर लगाता हूँ पी को, तो यहाँ पर कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा है। अगर इस साइड लगाते हैं तो कोई वैल्यू शो नहीं कर रहा है, ठीक है। अगर मैं पी को यहाँ पर लगाता हूँ और एन को इन बीच में लगाता हूँ तो यहाँ पर वैल्यू आ रहा है। इसका मतलब ये है आपका एक pnp transistor है। इस साइड में वैल्यू नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये जो दो टर्मिनल ये आपका एमिटर एंड कलेक्टर वाला है। तो यहाँ से वैल्यू आ रहा था, तो इसका मतलब ये आपका बेस निकल चुका है और ये हमें पता चल चुका है कि ये आपका एक pnp transistor है। तो अभी देखिए इन दोनों के अंदर रेजिस्टेंस आपको मिल रहा है सेवन हंड्रेड फिफ्टी फाइव और इन दोनों के अंदर रेजिस्टेंस आपको मिल रहा है सेवन हंड्रेड सिक्सटी टू। तो यहाँ पर सिक्सटी टू, यहाँ पर फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो लगभग यहाँ पर सेवन ओम्स का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो इस वाले टर्मिनल पर आपको मिल रहा था सिक्सटी टू, यहाँ पर आपको मिल रहा था फिफ्टी फाइव, तो यहाँ पर आपको हाई रेजिस्टेंस मिल रहा था, तो इसका मतलब ये वाला आपका एमिटर है और यहाँ पर आपको कम रेजिस्टेंस मिल रहा था, इसका मतलब ये वाला जो सेक्शन है, जो टर्मिनल है, ये आपका कलेक्टर वाला टर्मिनल है। तो दोस्तों आप इसी तरह से इजीली रेजिस्टेंस का इस्तेमाल करके, यानी कि इसके अंदर जो रेजिस्टेंस अवेलेबल है उसको आप इस्तेमाल करके आप पता लगा सकते हो कौन सा एमिटर है, कौन सा बेस है, कौन सा कलेक्टर है। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह का वीडियो आपको यूट्यूब पर कहीं पर नहीं मिलेगा। ठीक है, तो हमारा एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको नए नए वीडियो हर रोज देखने को मिलता है। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है और नए नए वीडियो आप देखना चाहते हो और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर देना। दोस्तों आशा करता है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, मैं वहाँ पर आपको आंसर बता दूंगा। तो आज का बस इतना ही, अब फिर मिलता है नए वीडियो में कुछ नए ज्ञान के साथ।